बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome back to my channel all about maths with Sehar. आज की video क्लास 9 के लिए है, chapter 2 है real and complex numbers, exercise 2.4 करने लगे हैं। क्वेश्चन हम इसका 1 कर रहे हैं जिसका ना 4 पार्ट करते हैं। आज जो है वो 1 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा, जो भी इसका पार्ट रह गया है वो हम पूरा कर लेंगे। बाकी अगर आपको इसके पहले 3 पार्ट्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहाँ पर मैंने लिंक ऐड कर दिया हुआ है प्लेलिस्ट का, जिसमें आपको 1 बाय 1 सारे पार्ट्स मिल जाएंगे। अब क्वेश्चन को देखें, use the laws of exponent to simplify. Laws use करने हैं, जो भी रूल हैं एक्सपोनेंट के उनको यूज़ करना है और उनको सिंप्लीफाई करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, क्वेश्चन को एज अ सोल्यूशन लिख लेते हैं। अच्छा, तो क्वेश्चन की ना आपने सबसे पहले फॉर्म देख लेनी है, क्या है। ऊपर देखा जाए तो एक टर्म और दूसरी टर्म, ये ना माइनस की वजह से हमें पता चल रहा है कि ये क्या है, कितनी टर्म्स हैं, 2 टर्म्स हैं। सो इन टर्म्स को आपने क्या करना है, या तो आप जो है वो डायरेक्टली इस डिनोमिनेटर को दोनों टर्म्स के साथ सेपरेट सेपरेट डिवाइड कर दें, या आप यहाँ से कॉमन निकालते हुए सॉल्व आउट कर सकते हैं। जो भी आपको न्यूमेरिक डाटा नज़र आ रहा है आपने वो लेना है और उसको उसके फैक्टर्स निकालने हैं। फैक्टर्स निकालने के बाद जितनी भी इनकी पावर्स बनती होगी आपने वो लिख देनी है। तो सबसे पहले हम 81 का करते हैं। तो 81, 3 2 ज़ा 6, 2 कैरी, 3 7 ज़ा 3 9 ज़ा 27, 3 3 ज़ा 9 एंड 3 1 ज़ा 3। तो जितनी भी वैल्यूज़ आई हैं मैं यहाँ पर लिख दूँगी। 3 कितनी पावर है, 1 2 3 4, because according to exponent rule जब हमारे पास बेसिस बिल्कुल सेम हो और वो मल्टीप्लाई हो रही हो तो हम उनकी पावर्स को ना ऐड कर देते हैं। कितनी पावर्स बनेगी, 1 2 3 4 4। तो मैं यहाँ पर डायरेक्टली जो है ना इनकी पावर की फॉर्म में इनको लिख रही हूँ। और एन जो है वो पहले से ही था, 81 की जगह मैंने उसकी नोटेशन फॉर्म लिख दी, पावर की फॉर्म लिख दी और एन जो है वो पहले से ही था। अब ये डॉट का मतलब है ये आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं। माइनस थ्री फोर एन माइनस वन, टू फोर्टी थ्री का भी हम फैक्टर्स निकाल लेते हैं। थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, टू कैरी चला जाएगा, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड थ्री वन ज़ा थ्री। कितने बने हमारे पास, 1 2 3 4 5। फिर से वही रूल अप्लाई करेंगे अकॉर्डिंग टू एक्सपोनेंट रूल। अगर हमारे पास बेसिस बिल्कुल सेम हो और वो मल्टीप्लाई हो रही हो तो हम उनकी पावर्स को ना ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे आ गया 5। बाहर इसकी कोई पावर नहीं थी इसलिए बाहर कोई भी पावर इसकी नहीं आएगी। नीचे 9 है तो 9 की जगह ऑब्वियसली क्या होगा, थ्री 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 ज़ा नाइन एंड थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री रेज टू पावर टू जो है ना वो आपकी आ जाएगी value, three raise to power two. और ये पहले से ही टू एन था, इसको मैं बाहर लिख रही हूँ, ठीक है, ताकि ना मिक्स ना हो हमारी पावर्स। 9 की जगह थ्री रेज टू पावर टू और टू एन पहले से ही था वो मैंने बाहर लिख लिया। Four N Three five minus three four n minus one, dot लगा लें, ब्रैकेट लगा लें, एक ही बात है। Three raise to power five three, अगर एक बेस हो और अंदर पावर हो और एक बाहर हो तो वो दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो जाती है। अब न्यूमेरिक फॉर्म है ना, तो न्यूमेरिक फॉर्म जो है वो मल्टीप्लाई हो जाएगी। टू टू ज़ा फोर और जो वेरिएबल है वो पावर में एज इट इज़ आ जाएगा। Three raise to power three. इस सारी वैल्यू को मैं नेक्स्ट पे लिखती हूँ और फिर देखते हैं कि नेक्स्ट में हम इनको किस तरीके से स्प्लिट आउट करके सेपरेट कर देंगे। अब ये जो दोनों डिनोमिनेटर में जो भी दो वैल्यूज़ हैं उनको मैं पहले इस टर्म के साथ डिवाइड कर दूंगी। ये डॉट का मतलब मल्टीप्लाई है। Three four n three raise to power three minus ऊपर वाली सारी टर्म लिखी मैंने और नीचे डिनोमिनेटर में जो सेपरेट एक था वो मैंने दोनों को स्प्लिट आउट करके दे दिया। ठीक है, अगर आपको एलसीएम का कॉन्सेप्ट आता है ना फिर आपको ये समझ आ जाएगा कि हम कैसे करते हैं। अगर हमारे पास डिनोमिनेटर बिल्कुल सेम होता है तो हम उनको एक दफ़ा लिखते हैं और ऊपर वाली वैल्यूज़ को भी एज इट इज़ लिख देते हैं। सो उनको स्प्लिट आउट किया है, यानी कि सेपरेट सेपरेट टर्म को डिवाइड कर दिया। सो ये हमारे पास आ गया। अब हम इनको कट कटिंग कर सकते हैं। Three four n, three four n बिल्कुल सेम था, ये कट आउट हो गया। बाकी बचा three five by three three minus, यहाँ पे ना थोड़ी सी हमें चेंजिंग करनी है। फोर एन मौजूद है लेकिन साथ ना माइनस वन है, तो हम क्या करते हैं three four n multiply by three minus one. अब मल्टीप्लाई, यहाँ पे आप थोड़ी सी बात समझ रहे हैं, यहाँ ये थ्री फाइव तो एज इट इज़ आ जाएगा ना, तो मैं आपको लॉजिक बता देती हूँ कि ये कैसे थ्री सेपरेट बेस में आया। अकॉर्डिंग टू एक्सपोनेंट रूल, जब हमारे पास बेसिस बिल्कुल सेम हो और वो मल्टीप्लाई हो रहे हो तो हम इनकी पावर्स को ऐड कर देते हैं ना, four n plus minus one, तो प्लस माइनस माइनस यानी कि फोर एन माइनस वन वही चीज़ हो गई। सो मैंने क्या किया, पावर को सेपरेट सेपरेट बेसिस दे दी लेकिन मल्टीप्लिकेशन का साइन अप्लाई करते हुए। तो अब यहाँ पे फोर एन यानी कि three four n, three four n cut out हो गया। अकॉर्डिंग टू एक्सपोनेंट रूल, जब हमारे पास बेसिस बिल्कुल सेम हो और वो डिवाइड हो रहे हो तो हम उनकी पावर्स को माइनस कर देते हैं, यानी कि फर्स्ट में से सेकंड को माइनस कर देते हैं। सेम ये अब आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो क्या हो जाएगा, अकॉर्डिंग टू एक्सपोनेंट रूल जब हमारे पास बेसिस बिल्कुल सेम हो और वो मल्टीप्लाई हो रहे हो तो हम उनकी पावर्स को ऐड कर देते हैं। अभी हम डिवाइड पे नहीं आए, इसको सॉल्व किया तो टू आ गया माइनस, यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास फाइव में से वन निकाला फोर। अब यहाँ पे हम जो है एक्सपोनेंट रूल अप्लाई कर देते हैं। According to exponent rule basis बिल्कुल सेम हो और वो डिवाइड हो रहे हो तो हम उनकी पावर्स को माइनस कर देते हैं। और नेक्स्ट स्टेप में हमारे पास आ जाएगा three raise to power two, three raise to power one, three को टू टाइम मल्टीप्लाई किया यानी कि three raise to power two का मतलब है कि थ्री को टू टाइम मल्टीप्लाई करें, थ्री थ्री ज़ा नाइन। अच्छा ये स्टेप आप स्किप कर सकते हैं, स्किप कर लें। थ्री थ्री ज़ा नाइन माइनस थ्री और नाइन में से थ्री को निकाला तो ये आ गया सिक्स, तो ये हमारे पास आंसर आ गया।